यहाँ पर आप एक Lathe Machine देख रहे हैं और इस पर्टिकुलर वीडियो में हम Lathe Machine के जो स्पेसिफिकेशन होते हैं, जैसे बेड का length, swing over bed, swing over cross slide, distance between centre, motor का एचपी, कितना स्पीड मिल रहा है, उन सारी चीज़ों का यहाँ पर livedemo करने जा रहे हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं बेड का लेंथ किस तरह से मेजर करते हैं। एक मिनट मैं रिकॉर्डिंग कर, ये देखिए यहाँ पे हमने वन फीट का रखा है इसको, और इस तरह से
एक पूरा
ये आप देख सकते हैं किस तरह से हम मेजर कर रहे हैं। वन फीट को हमने यहाँ पर रेफरेंस लिया है और उधर मैं और दिखाता हूँ आपको।
छः तक।
तो आप ये देख सकते हैं ये चार फीट है यहाँ पे और इधर ये छः इंच है, मतलब ये साढ़े चार हो रहा है। जबकि हमने एक रेफरेंस लिया है तो इसका मतलब इसके जो बेड की लेंथ है वो हो गई साढ़े तीन feet, three and half feet, three point five feet. अब आप इसमें देखने जा रहे हो swing over bed. Swing over का बेड का मतलब होता है आ, सेंटर से बेड की जो डिस्टेंस होती है उसको बोलते हैं स्विंग ओवर बेड। तो ये आप देख रहे हैं चक है, ये चक का सेंटर है और ये बेड है, ठीक है। बेसिकली ये शो करता है कि बेड के ऊपर मैक्सिमम कितनी डायमीटर का वर्क पीस रोटेट हो सकता है, घूम सकता है। तो यहाँ पे आप देखिए ये हमने यहाँ पे ज़ीरो से मेज़र किया है और ये आप देख सकते हैं, मार्क कर दिखाओ एक बार,
ये ये सेंटर सेंटर से यहाँ देख रहे हैं।
एटीन। तो ये करीब एटीन सेंटीमीटर या हम बोल सकते हैं एटीन सेंटीमीटर और हम बोल सकते हैं वन एटी एम एम इसका स्विंग ओवर बेड है। अब हम देखेंगे स्विंग ओवर क्रॉस slide का। ये आप देख रहे हैं ये क्रॉस slide है और क्रॉस slide का जो सेंटर से डिस्टेंस होगा ये, ठीक है, इसका चक्का जो सेंटर होगा इससे जो डिस्टेंस होगा वो कहलाएगा स्विंग ओवर क्रॉस slide. तो अभी हम मेज़र कर रहे हैं, तो आप यहाँ पे देखिए इसका जो सेंटर है वो यहाँ पे कहीं बीचों बीच में लाई करेगा, तो ये दस सेंटीमीटर, मतलब इसका जो स्विंग ओवर बेड हो गया, स्विंग ओवर क्रॉस slide हो गया, वो हो गया हंड्रेड एम एम। तो आपको एक चीज़ ये समझ में आती है, स्विंग ओवर बेड हमेशा ज़्यादा होगा स्विंग ओवर क्रॉस slide से, ठीक है। स्विंग ओवर क्रॉस slide का मतलब ये क्रॉस slide के ऊपर कितनी डायमीटर का वर्क पीस रोटेट हो सकता है। अब मैं आपको दिखा रहा हूँ स्विंग ओवर gap. तो स्विंग ओवर gap का मतलब ये गैप है, इस गैप से यहाँ पे जो स्पिंडल है इसके सेंटर से डिस्टेंस, ठीक है। तो स्विंग ओवर gap आप देखोगे तो देखिए मैं आपको दिखाता हूँ इसको, ये आपका है ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर है ना, क्योंकि ये स्विंग ये बीचों बीच पड़ रहा है इसका, ठीक है। तो अभी इस ट्वेंटी फाइव हो गया। तो आपने ये देखा स्विंग ओवर gap से कम होता है आपका स्विंग ओवर बेड, और स्विंग ओवर बेड से भी कम होता है आपका स्विंग ओवर क्रॉस slide. अब ये सेंटर टू सेंटर डिस्टेंस मैं दिखा रहा हूँ।
एक फुट
Basically centre to centre distance का फिजिकल मतलब ये होता है कि कितनी लेंथ का मैक्सिमम, कितनी लेंथ का वर्क पीस को आप माउंट कर सकते हो। तो आप देखोगे यहाँ से, ठीक है, और हमने यहाँ पे दिखाया तो ये तीन तीन का है, लेकिन हमने एक जो फीट है उसको रेफरेंस लेके चला है, तो इसका मतलब ये आपका दो फीट तीन इंच है ना, या हम बोल सकते हैं सवा दो फीट है ना, सवा दो फीट की लेंथ का वर्क पीस इसके अंदर अकोमोडेट हो सकता है।
तीन तक, तीन तीन का है। एक फीट
तो यहाँ पे मोटर देख सकते हैं और ये मोटर आपको 1.5 एचपी की, जितनी आपका हैवी ड्यूटी lathe machine आती है उनकी मोटर ज़्यादा एचपी की आती है, तीन एचपी पाँच एचपी, और यहाँ पे ये बहुत लाइट ड्यूटी के लिए, कॉलेज के काम के लिए है। तो इसका जो पावर रेटिंग है वो 1.5 एचपी होता है। एक इसका स्पेसिफिकेशन यहाँ पे ये भी होता है कि आपका जो आ, ये जो स्पिंडल है इसमें कितना सेट ऑफ स्पीड मिल सकता है, ये भी इसका एक स्पेसिफिकेशन होता है।
पंद्रह आर पी एम।
बस बहुत है।